एसएनपी के एक सर्वे के अकॉर्डिंग India के 75 परसेंट से ज्यादा एडल्ट फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं। ये नंबर फीमेल्स में तो और भी ज्यादा बड़ा हो जाता है कि 80 परसेंट से ज्यादा India के महिलाएं फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट के बारे में कुछ भी नहीं जानती हैं। फिर भी हम देखें तो India में स्टॉक मार्केट पर ट्रेडिंग पिछले तीन सालों में काफी ज्यादा बढ़ गई है। इसका सबसे बड़ा रीजन है पेंडेमिक, क्योंकि जब पेंडेमिक आया था तो लोगों की नॉर्मल जॉब्स खत्म हो गई थी, जिस वजह से लोग ऐसे तरीके ढूंढ रहे थे जिससे वो पैसे कमा सके अपने घरों में बैठ के, और उसका सबसे बेस्ट ऑप्शन था स्टॉक मार्केट। और इन चीजों को हवा देने के लिए कुछ finance influencers India में आगे आने लगे। इन इन्फ्लुएंसर्स ने क्लेम किया कि आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट करिए तो आप मिलेनियर बन जाएंगे, आप यहाँ पे इन्वेस्ट करिए, ज्यादातर पैसे आप अपने स्टॉक्स में रखिए। ऐसे ऐसे कई तरीके के एडवाइसेस फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर्स से आने लगे। इन इन्फ्लुएंसर्स के राय से एक और बड़ा रीजन है कि ये बड़े बड़े फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट को बहुत ही सिंप्लीफाई करके रीजनल लैंग्वेजेस या फिर इंग्लिश में आपको कन्वे किया करते हैं, जिससे आपको बहुत ही ईजिली फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट समझ में आ जाते हैं। लेकिन इसके पीछे एक बहुत ही काली दुनिया है। अगर हम देखें तो भारत में कई बड़े फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर्स हैं, जैसे कि प्रांजल कामरा, सीए रचना रानाडे, अंकुर warikoo और अक्षत श्रीवास्तव जैसे कई बड़े इन्फ्लुएंसर्स हैं। अगर इन सब की अगर हम फॉलोइंग जोड़ते तो वो करोड़ों में आ जाया करती है। और वो India जहाँ पे पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा फाइनेंशियल इलिटरेट लोग हैं, उनको ये टीच करने की कोशिश करते हैं। इन सभी finance influencers में देखें तो प्रांजल कामरा अपने एक Startup रन किया करते हैं फिनोलॉजी नाम का, जो कि फाइनेंशियल प्लानिंग और इन्वेस्टमेंट डिसीजन में हेल्प किया करती है। प्रांजल कामरा एक registered investment advisor है, लेकिन ये इस मार्केट के एक्सेप्शन है। इसके अलावा अगर हम बाकी finance influencers को India में देखें तो वो ज्यादातर सेबी registered एडवाइजर है ही नहीं। यहाँ तक कि आप अगर अंकुर warikoo को देखते हैं तो वो भी सेबी registered investment advisor नहीं है, जिनको आप काफी प्यार किया करते हैं। ये इन्फ्लुएंसर्स अगर लोगों को एजुकेट करते हैं तो ये एक अच्छी बात है, लेकिन इसी के बीच में अगर ये कुछ ऐसे प्रोडक्ट और सर्विसेज को प्रमोट करते हैं जिससे कि लोगों के हार्ड अर्न्ड मनी का लॉस होता है, तो प्रॉब्लम वहां पे आ जाती है। जैसे कि finance बाय शरण के शरण हेगड़े ने एक प्लेटफॉर्म को प्रमोट किया था जिसका नाम था हेडोनोवा। हेडोनोवा अनुराग भाटिया नाम के एक आदमी चलाते थे जो कि सेबी से बैन किए हुए इंसान थे। जब बाद में शरण को ये बातें पता चलती है तो उन्होंने बाद में जाके लिंक्डइन पे इस पर माफी मांगी थी। अब लोगों ने इस पे पैसे तो लगा दिए थे, तो यहाँ पे लोगों के पैसे फंस जाते हैं। इसी के तरह एक और दूसरा प्लेटफॉर्म था वॉल्ट नाम का, जो कि एक क्रिप्टो लेंडिंग प्लेटफॉर्म था। इसको अक्षत श्रीवास्तव और अंकुर warikoo ने भी प्रमोट किया था। यहाँ अंकुर warikoo ने इस प्लेटफॉर्म के लिए बोला था कि इस पे कोई भी रिस्क नहीं है,
This can go as high as 14%, which is incredible and perhaps one of the best investments you make. It's almost <laughs> equal to the stock market return that you will get, and it is guaranteed. इसमें कोई रिस्क नहीं है।
लेकिन यहाँ होता कुछ ऐसा है कि आठ लाख लोगों के करीब चार सौ दो मिलियन डॉलर इस प्लेटफॉर्म में फंस जाते हैं। और बाद में अंकुर warikoo ने बताया कि इस प्लेटफॉर्म ने हमें करीब चार लाख सैंतालीस हजार रुपए इसके लिए दिए थे, और लेकिन हमें इसकी कोई भी जानकारी नहीं थी। इसके साथ ही अगर हम एक लेटेस्ट इवेंट देखें तो अभी एक फंडिंग स्कैम हुआ था नोएडा में, जिसपे हमने एक डिटेल वीडियो भी बनाई है। इसमें बताया गया था कि करीब पंद्रह हजार से ज्यादा बड़े-बड़े लोग आएंगे जो कि आपको एंजल इन्वेस्टर की तरह फंड करेंगे, और इसमें बताया गया था कि नरेंद्र मोदी भी आने वाले हैं, प्राइम मिनिस्टर हमारे। लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता है और लोगों के कई हजार रुपए का नुकसान हुआ था जो लोगों ने टिकटों में पैसे खर्च किए थे। इसके साथ ही लोगों के होटल स्टे और बाकी कई जगह यहाँ पे नुकसान हुआ था। इस प्लेटफॉर्म को प्रमोट किया था अंकुर warikoo ने, राज शमानी ने और एमबीए चाय वाले जैसे कई सारे लोगों ने। बाद में इन लोगों ने कहा कि हमें इसके बारे में कोई नहीं पता था।
तो जब ये प्रमोट करते हैं और कुछ नुकसान हो जाता है लोगों का, तो बाद में ये लोग साइड से निकल जाते हैं। लेकिन असली प्रॉब्लम उन लोगों के लिए होती है जिन्होंने अपने कीमती पैसे को इस प्लेटफॉर्म पे लगाया होता है। तो प्रॉब्लम यहीं से शुरू होती है। ऐसा ही कुछ हम India के आईपीओ में भी देख सकते हैं। पिछले तीन साल में अगर हम India के आईपीओ में देखें, जब भी कोई नया आईपीओ आ रहा होता है तो India के सबसे बड़े finance influencers उन आईपीओ को प्रमोट करते हैं, जिसके लिए उन्हें बड़े पैसे दिए जाते हैं। यहाँ पे वो यूट्यूब शॉर्ट्स बनाते हैं, यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं, इसके साथ ही वो इंस्टाग्राम वीडियोस बनाते हैं, ताकि India के जो नए इन्वेस्टर्स हैं, जो बिगिनर्स हैं, वो यहाँ पे पैसा लगाएं। और अगर पिछले दो सालों में देखें तो India में आईपीओ का क्रेज काफी ज्यादा बढ़ा है। और इन आईपीओ का आप रिजल्ट देख सकते हैं कि पेटीएम और नाइका जैसी companies के क्या हाल हो चुके हैं और इन बड़े बड़े influencers ने इन प्लेटफॉर्म को प्रमोट किया था। The can ने इस पर डिटेल स्टडी किया और पिछले अट्ठारह महीनों के अंदर 20 स्टॉक्स उठाए जो कि इन इन्फ्लुएंसर्स द्वारा प्रमोटेड थे, जिसमें शामिल था Zomato, India Mart, Paytm, Apollo hospital और एलआईसी। इन 20 स्टॉक में से 18 स्टॉक अंडर परफॉर्मिंग थे। अगर हम India में मार्च 2022 तक देखें तो टोटल 41 मिलियन इन्वेस्टर थे म्यूचुअल फंड के, इसके साथ ही 89 मिलियन डीमेट अकाउंट थे। और कोविड के बाद देखें तो India में सबसे ज्यादा जो न्यू बिगिनर्स हैं उन्होंने स्टॉक ट्रेडिंग शुरू किया है, क्योंकि वो कम समय में ज्यादा पैसा कमाना चाहते हैं। और इसीलिए India के जो बड़े finance influencers होते हैं वो स्टूडेंट्स और एडल्ट्स को भी टारगेट किया करते हैं, क्योंकि वो यहाँ पे बिगिनर होते हैं इस मार्केट में पूरा, और उनको प्रमोट करना कोई भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। और इसीलिए अगर आप India के बड़े finance यूट्यूबर्स को देखें तो वो सबसे ज़्यादा अपने थंबनेल में यूज़ करते हैं कि आप रिच कैसे बन सकते हैं या फिर आप मनी कैसे कमा सकते हैं, क्योंकि India का स्टूडेंट और एडल्ट सबसे ज़्यादा पैसे के पीछे भागता है कि कम समय में पैसे कैसे कमाया जा सके, और इस साइकी को ये लोग बहुत ही क्लियरली समझते हैं। अभी तक अगर हम India में देखें तो इसमें कोई बहुत बड़ा कानून नहीं है, लेकिन बहुत ही जल्दी सेबी कुछ ऐसे रेगुलेशन लाने वाली है कि कोई भी इन्फ्लुएंसर अगर लोगों को कोई चीज़ के लिए प्रमोट करता है तो वो सेबी रेगुलेटेड हो। और आप बहुत ही जल्दी इसमें कई सारे चीज़ें आते हुए देखेंगे, क्योंकि सेबी इसमें डिटेल में काम कर रहा है। बट यहाँ पे इन्फ्लुएंसर्स की संख्या इतनी ज़्यादा है कि उन्हें रेगुलेट कैसे करना है इस पर एक डिटेल स्टडी भी चल रही है। अगर हम India के बाद दूसरी कंट्रीज में देखें तो ऑस्ट्रेलिया और चाइना जैसी कंट्रीज में इसमें काफ़ी ज़्यादा रेगुलेशंस हैं, और अगर कोई भी इन्फ्लुएंसर पाया जाता है कि वो कुछ गलत चीज़ें प्रमोट कर रहा है तो वहाँ पे पाँच सालों तक की जेल भी है। लेकिन दोस्तों अगर मैं एटलास बोलूँ तो इस वीडियो के थ्रू मेरा किसी को डिफेम करने का पर्पज नहीं है। इन इन्फ्लुएंसर्स ने India की बहुत मदद की है finance की नॉलेज India में बढ़ा के। मेरा बस इतना ही कहना है कि आप इन इन्फ्लुएंसर से एजुकेट जरूर होइए, लेकिन आप फाइनल डिसीजन अपने पैसे का खुद से ही लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन पर प्रेस करिएगा।